का स्वागत है। मित्र, जैसा आप लोग जानते हैं, आज आप लोगों का DEMO CLASS है। आपकी संस्था chandra institute में tgt pgt से संबंधित सभी विषयों के DEMO CLASS चल रहे हैं। इसी के संदर्भ में कला tgt pgt से संबंधित आज आपका DEMO CLASS है। आज इस क्लास में हम tgt और pgt का जो है सिलेबस के बारे में चर्चा करेंगे, जिसमें जो है जो आपका कला सब्जेक्ट है, कला सब्जेक्ट में जो है tgt और pgt दोनों को सिलेबस को जो है हम संयुक्त रूप से आपको बता रहे हैं। देखा जाए तो tgt और pgt का जो सिलेबस है उसमें बहुत सारी चीज कॉमन है, बस यूरोपीय कला अगर देखा जाए तो pgt में अतिरिक्त भाग जुटा हुआ है। यहाँ तक कि tgt में आपका यूरोपीय कला नहीं है, लेकिन इसके बावजूद जो आप विगत प्रश्न पत्रों को उठाकर देखेंगे तो वहां से भी यूरोपीय कला के क्वेश्चन पूछे गए हैं। इसीलिए जो है एक हमने एक ऐसा सिलेबस तैयार किया है जिसमें tgt और pgt दोनों का सिलेबस जो है समाहित है। आइए देखते हैं tgt pgt कला से संबंधित जो है सिलेबस। देखिए यहाँ पर जब आप tgt या pgt जब आप देते हैं तो आप देखिएगा वहां पर भारतीय कला और यूरोपीय कला से क्वेश्चन पूछता है। अगर हम tgt के संबंध में देखते हैं तो tgt का जो आपका सिलेबस है उसमें भारतीय कला है, लेकिन जो है यूरोपीय कला जो है उसमें सिलेबस न होने के बावजूद भी यूरोपीय कला से जो है आपका करीब जो है 10 से लेकर 15 क्वेश्चन आपको पूछता है। अगर हम pgt की बात करते हैं, pgt में आपका भारतीय और यूरोपीय दोनों जो है दोनों आपसे क्वेश्चन पूछते हैं। आइए पहले हम भारतीय कला की बात करते हैं। चलिए देखते हैं। देखिए अगर हम भारतीय कला की बात करते हैं तो आप जानते हैं कि जो कला है वह मानव सापेक्ष है। कला क्या है? कला मानव सापेक्ष है। मानव जीवन के इतिहास को जो है लिपि के आधार पर जो है तीन भागों में बांटा जाता है, जिसको जो है हम प्रागैतिहासिक काल, आद्यैतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल के नाम से जानते हैं। प्रागैतिहासिक काल के द्वारा जो बनाए गए जो कलाकृतियां हैं वह प्रागैतिहासिक कला के अंतर्गत आएंगे। आद्य ऐतिहासिक काल के मानव द्वारा जो बनाई गई कलाकृतियां हैं वह आद्य ऐतिहासिक कला के अंतर्गत आएंगी। ऐतिहासिक काल के मानव द्वारा बनाई गई जो कलाकृतियां हैं वह ऐतिहासिक कला के अंतर्गत आएंगी। अब बात यह है कि प्रागैतिहासिक कला, आद्य ऐतिहासिक कला और ऐतिहासिक कला का अर्थ क्या है। ध्यान दीजिए, अगर हम प्रागैतिहासिक कला को देखते हैं तो यहां प्रागैतिहासिक कला या, या प्राक इतिहास अगर हम देखा जा, जा, देखा जाए, अगर सिर्फ हम इतने की चर्चा करते हैं प्राक इतिहास, या प्रागैतिहासिक। अगर हम इतने की चर्चा करते हैं, प्रागैतिहासिक मतलब होता है इतिहास के पूर्व, अर्थात मानव जीवन का वह समय या इतिहास के पूर्व का वह समय जब मनुष्य को लिपि तथा लेखन का ज्ञान नहीं था। मनुष्य असभ्य तथा बर्बर थे, मनुष्य जंगलों में जो है जानवरों की भांति रहते थे। वह समय जो है प्रागैतिहासिक काल कहलाता है। उस समय के मानव द्वारा बनाई गई जो कलाकृतियां हैं उसको प्रागैतिहासिक कला कहते हैं। इस समय जो कला है वह जो है चित्रकला का स्वरूप हमको दिखाई देता है। दूसरा हम देखते हैं आद्य ऐतिहासिक किसे कहते हैं। इतिहास के पूर्व का वह समय, या हम कह सकते हैं मानव जीवन की वह समय जब मनुष्य को लिपि का ज्ञान था, जब मनुष्य को लिपि का जो है ज्ञान था लेकिन उसको पढ़ा नहीं गया, तो वह समय जो है आद्य ऐतिहासिक काल कहलाता है। और इस समय के मानव द्वारा बनाई जो कलाकृतियां हैं उसको जो है आद्य ऐतिहासिक कला कहते हैं। यह समय देखा जाए तो यहां पर हमको चित्रकला, मूर्तिकला, स्थापत्य कला के जो है हमको प्रमाण प्राप्त होते हैं। आइए आगे हम देखते हैं ऐतिहासिक कला, अर्थात मानव का वह समय जब क्या था, लिपि का ज्ञान था, उसको पढ़ा गया, तो वह समय क्या कहलाता है, वह ऐतिहासिक काल कहलाता है। और इस समय के मानव द्वारा बनाई गई जो कलाकृतियां हैं वह ऐतिहासिक कला कहलाता है। अगर ऐतिहासिक कला देखा जाए तो यह 600 ईसा पूर्व तक के अब तक का, 600 ईसा पूर्व से अब तक का मानव द्वारा बनाई गई जो कलाकृतियां हैं वह किसके अंतर्गत आती हैं, वह ऐतिहासिक कला के अंतर्गत आती हैं। अगर हम आद्य ऐतिहासिक कला के अंतर्गत देखते हैं तो हड़प्पा और वैदिक काल से संबंधित जो है कलाकृतियां वह आद्य ऐतिहासिक काल के अंतर्गत या आद्य ऐतिहासिक कला के अंतर्गत आती हैं। अगर हम प्रागैतिहासिक कला के अंतर्गत देखते हैं तो जो आपका पाषाण काल से संबंधित जो कलाकृतियां हैं वह जो है आपका प्रागैतिहासिक कला के अंतर्गत आती हैं। ठीक है, आइए देखते हैं आगे। यहां पर हम देख रहे हैं तमाम मित्र जो है जुड़े हुए हैं, अनिल तिवारी जी, रूप वर्मा जी, उपासना जी, चंदन यादव जी। चलिए आइए देखा जाए, पहले सिलेबस के बारे में हम देख लें। इसके बाद आप देखते हैं प्रागैतिहासिक कला के अंतर्गत आपका पा, या प्रागैतिहासिक काल के अंतर्गत क्या आता है, आपका पाषाण काल आता है। आद्य ऐतिहासिक काल के अंतर्गत हड़प्पा सभ्यता, वैदिक सभ्यता आती है। ऐतिहासिक काल के अंतर्गत 600 ईसा पूर्व तक से लेकर या अब तक जो है वह ऐतिहासिक काल के अंतर्गत आता है। चलिए अब देखते हैं पाषाण काल किसे कहते हैं। अब यहां पर आया कि प्रागैतिहासिक काल के अंतर्गत पाषाण काल आता है, तो अब यह हुआ कि पाषाण काल किसे कहते हैं।
मानव जीवन का वह समय, ठीक है, जब मनुष्य के जीवन में पत्थर की भूमिका अनिवार्य हो, अर्थात मनुष्य के जीवन का वह समय जब पत्थर की भूमिका अनिवार्य हो, वह समय क्या कहलाता है? वह समय जो है पाषाण काल कहलाता है। जैसे आप देखते हैं कि प्रागैतिहासिक काल का मानव, प्रागैतिहासिक कालीन जो मानव था वह क्या था? वह शिकार पर निर्भर था। भोजन के लिए वह शिकार पर निर्भर था। अब जानवरों का शिकार करेंगे तो उसके लिए हथियार चाहिए और उस समय जो हथियार मिले वह जो है पाषाण से बनाए जाते थे। अब उस समय का मानव जो है जंगलों में रहता था, जंगल में तमाम प्रकार के हिंसक जानवर इत्यादि रहते थे। अब उन हिंसक जानवरों से बचने के लिए जो है पत्थर के औजारों का प्रयोग करते थे। जैसे आज तमाम प्रकार की जो है आपदाएं आती हैं, प्राकृतिक आपदा उस समय भी आती रही हैं, तो वहां प्राकृतिक आपदाओं से बचने के लिए जो है उस समय का मानव जो है प्राकृतिक निर्मित गुफाओं में रहता था। गुफा भी जो है आपका पत्थर से बना है। तो अर्थात प्रागैतिहासिक काल का मानव जो है उसके जीवन में पत्थर की भूमिका अनिवार्य थी, इसीलिए इसके अंतर्गत क्या आता है? पाषाण काल आता है। और पाषाण काल का जीवन देखा जाए तो यह जीवन मानव जीवन का सबसे लंबा समय रहा है। पाषाण काल को तीन भागों में बांटा जाता है, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल। पाषाण काल को तीन भागों में बांटा जाता है, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल। यहां पर पत्थर के पत्थर के जो हथियार थे उनके विकास क्रम के आधार पे जो है इनको तीन भागों में बांटा गया, जिसको हम पूर्व पूर्व पाषाण काल कहते हैं, मध्य पाषाण काल कहते हैं और नव पाषाण काल। अब यहां पर जो जो आदिम चित्रकला मिलती है, अर्थात जो प्रागैतिहासिक चित्रकला मिलता है, जो शैल चित्र मिलता है, उसका प्रारंभ कहां से माना जाता है? उसका प्रारंभ जो है नवपाषाण काल से माना जाता है। तो हम कह सकते हैं भारत में प्रागैतिहासिक चित्रकला की शुरुआत नवपाषाण काल से माना जाता है, या भारत में प्रागैतिहासिक चित्रकला के जो साक्ष्य हैं वह नवपाषाण काल से माना जाता है। यह क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण पूछता है कि भारत में चित्रकला का प्रारंभ जो है कब से माना जाता है, तो यह निश्चित है भारत में जो प्रागैतिहासिक चित्रकला है उसका प्रारंभ जो है नवपाषाण काल से माना जाता है। चलिए आगे चलते हैं।
चलिए अब देखा जाए, अब यहां से यह क्वेश्चन पूछता है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन। आइए देखा जाए तो यह पार्ट आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्रागैतिहासिक चित्रकला के केंद्र के बारे में हम चर्चा करते हैं। अब यहां पर देखिए, भारतीय प्रागैतिहासिक चित्रकला के प्रमुख केंद्र, भारतीय प्रागैतिहासिक चित्रकला के प्रमुख केंद्र। अब आप देखिए कि भारत में जो है, जो चित्रकला का प्रारंभ दिखाई देता है वह प्रागैतिहासिक काल से प्रारंभ दिखाई देता है, और प्रागैतिहासिक काल में कब? नवपाषाण काल से। तो हम कह सकते हैं भारत में जो है, जो कला की प्राचीनता है, जो चित्रकला की प्राचीनता है, वह प्रागैतिहासिक काल के नवपाषाण काल से पाया जाता है। अब बात होती है कि प्रागैतिहासिक चित्रकला की खोज कहां से हुई। भारत में प्रागैतिहासिक चित्रकला की खोज कहां से हुई, तो वह कौन सा स्थान है? आपका मिर्जापुर। यह बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछता है कि भारतीय उपमहाद्वीप में, भारतीय उपमहाद्वीप में प्रागैतिहासिक जो है, प्रागैतिहासिक चित्रकला की खोज कहां से होती है, तो वह जो है मिर्जापुर से हुआ। और मिर्जापुर आपका कहां पर है? उत्तर प्रदेश। अर्थात भारतीय प्रागैतिहासिक चित्रकला की खोज उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला है? मिर्जापुर। इसके बाद अगर केंद्र की बात देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में अन्य केंद्र जहां से प्रागैतिहासिक चित्रों के प्रमाण मिलते हैं वह बादा और मानिकपुर क्षेत्र है। अर्थात भारत में, भारत में प्रागैतिहासिक चित्रकला की खोज कहां से हुई? मिर्जापुर से हुई। और उत्तर प्रदेश में देखा जाए तो प्रागैतिहासिक चित्रकला के केंद्र आपके मिर्जापुर हैं, बादा और मानिकपुर हैं। दूसरा महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछता है कि भारत में अगर देखा जाए तो सबसे अधिक जो है प्रागैतिहासिक काल के चित्र कहां से मिले हैं? तो अगर देखा जाए तो वह कौन सा स्थान है? वह आपका मध्य प्रदेश है। मध्य प्रदेश में अगर प्रागैतिहासिक चित्रकला के प्रमुख केंद्रों में देखा, देखेंगे तो उसमें क्या है? आपका पंचमढ़ी है, होशंगाबाद है, भीमबेटका है, मंदसौर है, पहाड़गढ़ आदि है। तो यहां पर अगर देखा जाए तो भारत में प्रागैतिहासिक चित्रकला के सबसे प्राचीन चित्रों की अगर हम बात करते हैं तो वह कौन सा है? भीमबेटका। दोनों प्रश्न आप देखिएगा, भारत में प्रागैतिहासिक चित्रकला की खोज मिर्जापुर से हुई और भारत में जो है प्रागैतिहासिक चित्रकला के सबसे प्राचीन चित्र हमको कहां से मिलते हैं? यह भीमबेटका। भीमबेट, भीमबेटका आपके मध्य प्रदेश के जो है रायसेन जिले में स्थित है। इसके अलावा अगर हम देख भारतीय प्रागैतिहासिक चित्रकला के प्रमुख केंद्रों में देखा जाए तो छत्तीसगढ़ में देखा जाए तो वह स्थान कौन सा है? वह सिंघनपुर है। यह आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके अलावा झारखंड की बात करते हैं तो वह स्थान कौन सा है? चक्रधरपुर है। आंध्र प्रदेश की बात करते हैं तो वह स्थान कौन सा है? बिल्ला सारंगम है। कर्नाटक की बात करते हैं तो वह स्थान कौन सा है? आपका बेल्लारी का है।
इसके बाद देखते हैं केरल की बात करते हैं तो वह स्थान कौन सा है आपका? वायनाड इडगल है। वह स्थान कौन सा है? वह स्थान जो है वायनाड इडगल है। अब आपने देखा कि भारत में जो है प्रागैतिहासिक चित्रकला के जो प्रमुख केंद्र हैं वह आपका उत्तर प्रदेश हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, झारखंड हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, कर्नाटक हो गया, केरल हो गया। इसके अलावा हम देखते हैं उत्तराखंड का जो है अल्मोड़ा क्षेत्र हो गया, राजस्थान का आपका कोटा क्षेत्र हो गया। अर्थात इन राज्यों से जो है हमको प्रागैतिहासिक चित्रकला के जो है प्रमाण प्राप्त होते हैं। अगर बात आती है कि भारत में प्रागैतिहासिक चित्रकला की खोज कहां से होती है, आपका मिर्जापुर से हुआ। भारत में जो है प्रागैतिहासिक चित्रकला के सबसे प्राचीनतम चित्र कहां से मिले हैं? आपके भीमबेटका से मिले हैं। इसके अलावा क्षेत्रों में देखेंगे उत्तर प्रदेश का बांदा मिर्जापुर है, मध्य प्रदेश में पंचमढ़ी, होशंगाबाद, भीमबेटका, मंदसौर, पहाड़गढ़ है। सिंघनपुर में क्या है आपका? छत्तीसगढ़ जो है आप छत्तीसगढ़ में सिंघनपुर है, झारखंड में आपका चक्रधरपुर है, आंध्र प्रदेश में क्या है? बिल्ला सारंगम है, कर्नाटक से बिल्लारी है और केरल में क्या है? वायनाड इडगल है। इसके अलावा अगर देखा जाए तो उत्तराखंड अल्मोड़ा में जो है लखुदियार है। कोटा की बात करते हैं, कोटा में भी जो है हमको प्रागैतिहासिक काल के जो है चित्रों के प्रमाण मिलते हैं। और जो यह आपका प्रागैतिहासिक चित्रकला का जो यह पार्ट है, यहां से आप देखेंगे, यहां से आपको पांच से सात क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। देखेंगे तो आपको यहां से पांच से सात क्वेश्चन मिल जाएंगे और यह पार्ट बिल्कुल आसान है। बस एक बार अगर आप पढ़ लेंगे तो निश्चित तौर पर जितने भी प्रश्न आएंगे आपका एक भी प्रश्न जो है गलत नहीं होगा। कभी-कभी सीधा ऐसे क्वेश्चन पूछ लेगा, यह स्थान जो है किस राज्य में स्थित है। अर्थात जितना हमने पढ़ाया, अगर निश्चित तौर पर अगर इतना आप ध्यान से अच्छे ढंग से आप पढ़े होंगे, सक्रियता के साथ अगर आप जो है पढ़े होंगे, ठीक है, पढ़ेंगे तो निश्चित तौर पर यहां से भी जितना हमने बताया एक दो क्वेश्चन तो यहीं से पूछ सकता है। तो यहां से आपको हमने बताया पांच से सात क्वेश्चन जो है यहां से पूछे जाते हैं। यह पार्ट बिल्कुल आसान है, एक बार पढ़ेंगे तो आप इसको भूलेंगे नहीं। आइए चलते हैं दूसरे पार्ट की हम बात करते हैं। इसी के बाद है आपका सिंधु घाटी की कला। इसके बाद कौन सा पार्ट है आपका? सिंधु घाटी की कला या हड़प्पा कालीन कला। जो यह आपका सिंधु घाटी की कला है या हड़प्पा कालीन कला है, यह आद्य ऐतिहासिक कला के अंतर्गत आता है। सबसे पहले यही क्वेश्चन पूछता है, सिंधु घाटी की कला या हड़प्पा कालीन कला जो है यह किसके अंतर्गत आता है? यह आद्य ऐतिहासिक कला के अंतर्गत आता है। आद्य ऐतिहासिक काल के काल के बारे में हमने बताया।
इतिहास के पूर्व का वह समय जब मनुष्य को लिपि तथा लिपि तथा लेखन का ज्ञान था, लेकिन उसको पढ़ा नहीं गया, वह समय जो है आद्य ऐतिहासिक काल कहलाता है। और आप देखते हैं कि जो आपका हड़प्पा सभ्यता है, हड़प्पा सभ्यता के जब क्या होता है, नगरों की खुदाई होती है, वहां से अनेक हमको लिपियों के प्रमाण मिलते हैं। आप देखेंगे वहां पर चौसठ मूल चिन्ह मिले हैं, लगभग 400 से लगभग अक्षर मिले हैं, लेकिन वे सब पढ़े नहीं गए हैं। अर्थात आपका जो सिंधु घाटी सभ्यता है या हड़प्पा कालीन सभ्यता है, वह जो है आद्य ऐतिहासिक कला के अंतर्गत आता है। अब इसके अंतर्गत हम कौन-कौन सी कला पढ़ेंगे? तो सबसे पहला क्वेश्चन पूछता है सिंधु घाटी की कला क्या है। अगर आपसे कोई एक लाइन में पूछे कि हड़प्पा सभ्यता क्या है, तो आप एक लाइन में बताएंगे हड़प्पा सभ्यता क्या है, नगरीकरण सभ्यता है। हड़प्पा सभ्यता क्या है? यह नगरीकरण सभ्यता है। और नगर किसका उदाहरण है? स्थापत्य कला का उदाहरण है। अर्थात यहां से हम स्थापत्य कला के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। अर्थात यहां पर अनेक नगरों के प्रमाण मिलते हैं और जो नगर हैं, नगरों में बने जो क्या है, भवन हैं, यह सब जो है स्थापत्य कला के उदाहरण हैं। यहां से हमको जो है मूर्ति कला के बारे में जानकारी प्राप्त होगी। जो मूर्तियां मिली हैं वे मिट्टी की बनी मूर्तियां हैं, धातु की बनी मूर्तियां हैं, पत्थरों की बनी जो है यहां पर मूर्तियां प्राप्त हुई हैं। यहां से हम देखते हैं, यहां से चित्रकला के प्रमाण प्राप्त होते हैं। हम देखते हैं मृदभांडों पर, मुहरों पर, तमाम स्थानों पर जो है हमको जो है चित्रकला के जो है प्रमाण मिले हैं। सिंधु घाटी सभ्यता को जो है हम मृदभांड कला भी कहते हैं, मृदभांड की सभ्यता कहते हैं, क्योंकि इस समय जो मिट, जो मिट्टी का बर्तन था वह उद्योग का रूप धारण कर लिया था, इसीलिए हम यहां पर जो है मृदभांड कला पढ़ते हैं। यहां पर जो है हमको मुहर कला मिलता है हड़प्पा सभ्यता का, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता का जो है जो पुरातात्विक, जो सर्वाधिक पुरातात्विक साक्ष्य मिलता है वह क्या मिलता है? मुहर कला। इसके बाद आपका वस्त्र निर्माण कला है आदि के बारे में हम आपसे चर्चा करेंगे। आगे देखा जाए तो अब जो सिंधु घाटी सभ्यता के जो क्या हैं, जो क्षेत्र हैं, सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार कहां कहां पर हुआ है। अगर देखा जाए तो सिंधु घाटी सभ्यता का जो विस्तार है वह कहां पर है? वह पाकिस्तान, अफगानिस्तान और कहां पर है? भारत में है। अगर सिंधु घाटी सभ्यता का अगर सर्वाधिक क्षेत्र देखेंगे वह कहां पर है? सबसे ज्यादा भारत में है, पाकिस्तान में है और सबसे कम कहां पर है? आपका अफगानिस्तान में है। अगर हम पाकिस्तान की बात करते हैं तो पाकिस्तान में कौन-कौन से क्षेत्र हैं? देखा जाए तो पाकिस्तान का सिंध क्षेत्र, पाकिस्तान का पंजाब क्षेत्र, पाकिस्तान का जो बलूचिस्तान क्षेत्र है, यहां से हमको जो है हड़प्पा कालीन या सिंधु घा-, सिंधु सभ्यता कालीन नगरों के जो है प्रमाण प्राप्त होते हैं, जिसमें हम देखते हैं वह कौन सा है, हड़प्पा है, मोहनजोदड़ो है, चन्हूदड़ो है। इसके अलावा जो है तमाम स्थल हैं जिसके बारे में हम आपसे चर्चा करेंगे। अगर हम भारत की बात करते हैं, भारत में आपका क्या है, राखीगढ़ी है, बनावली है, कालीबंगा है, दैमाबाद है, आलमगीरपुर है, उसके बाद धौलावीरा है, सुरकोतड़ा है, लोथल, रंगपुर आदि क्षेत्र हैं जिसके बारे में जो है हम चर्चा करेंगे। अगर यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत के वे कौन से राज्य हैं, भारत के वे कौन से राज्य हैं जहां से हमको जो है हड़प्पा कालीन नगरों के प्रमाण प्राप्त होते हैं, अगर हम यह देखते हैं तो वह आपका स्थान क्या हो गया, आपका जम्मू कश्मीर हो गया, हरियाणा हो गया, पंजाब हो गया, राजस्थान हो गया, गुजरात हो गया, ठीक। इसके बाद हम देखते हैं आपका उत्तर प्रदेश हो गया, म-, महाराष्ट्र हो गया। इन सब स्थानों से जो है हमको हड़प्पा कालीन नगरों के जो है प्रमाण हमको प्राप्त होते हैं। आगे देखा जाए तो अफगानिस्तान में आपका मुंडीगाप और सुतुरगुई है। चलिए अगर देखा जाए तो एक यहां से महत्वपूर्ण प्रश्न पूछता है कि प्रागैतिहासिक काल तथा आद्य ऐतिहासिक काल की जानकारी हमको किस माध्यम से प्राप्त होती है। जब प्रागैतिहासिक काल और आद्य ऐतिहासिक काल में हमको कोई लिखित साक्ष्य नहीं मिलता है, प्रागैतिहासिक काल में तो लिपि तथा लेखन का ज्ञान नहीं था, वहां पर जो है लेखन साक्ष्य की कोई अवधारणा ही नहीं हो सकती। हड़प्पा काल में जो लिपि तथा लेखन मिला उसको पढ़ा नहीं गया, तो अर्थात जो है प्रागैतिहासिक काल और आद्य ऐतिहासिक काल की जानकारी हमको कैसे प्राप्त होती है? तो प्रागैतिहासिक काल और आद्य ऐतिहासिक काल की जो जानकारी है वह पुरातात्विक स्रोतों के माध्यम से प्राप्त होती है। अर्थात उत्खनन के द्वारा प्राप्त जो वस्तुएं हैं उन वस्तुओं के द्वारा जो है हमको जानकारी प्राप्त होती है। उन वस्तुओं के द्वारा उस समय के मानव जीवन निर्वहन के बारे में जो है हमको जानकारी प्राप्त होती है। क्लियर हो गया? अब आगे चलते हैं। अगला आपका है वैदिक काल या साहित्य में कला की चर्चा। वैदिक काल या साहित्य में कला की चर्चा। अब आगे देखिएगा, अब यहां पर जो है आद्य ऐतिहासिक काल के अंतर्गत आपका वैदिक काल आता है। आद्य ऐतिहासिक काल के अंतर्गत आपका वैदिक काल आता है, जिसका समय 1500 से लेकर 600 ईसा पूर्व के लगभग माना जाता है। जो वैदिक काल के मानवों की जो जानकारी है, वैदिक काल के अर्थात देखा जाए तो 1500 ईसा पूर्व से लेकर 600 ईसा पूर्व तक के मानव जीवन के बारे में जो जानकारी प्राप्त होती है वह वैदिक साहित्य के माध्यम से प्राप्त होती है। अब बात आती है वैदिक साहित्य के अंतर्गत क्या कौन-कौन से साहित्य आते हैं। अब ध्यान दीजिएगा, वैदिक साहित्य के अंतर्गत क्या आएगा? वेद आएगा, वैदिक साहित्य के अंतर्गत क्या आते हैं? ब्राह्मण ग्रंथ आते हैं। वैदिक साहित्य के अंतर्गत कौन से आते हैं? आरण्यक ग्रंथ आते हैं। वैदिक साहित्य के अंतर्गत क्या आता है? आपका उपनिषद आता है। यह चारों जो है वैदिक साहित्य के अंतर्गत आते हैं। अर्थात वैदिक काल के वैदिक काल के मानव के बारे में जो जानकारी प्राप्त होती है वह वैदिक साहित्य के माध्यम से प्राप्त होती है। और वैदिक साहित्य में आपका चार है, वेद, ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषद। और वेद पर आधारित जो आखिरी रचना है वह क्या है? उपनिषद है। इसीलिए हम उपनिषद को क्या कहते हैं? उपनिषद को हम वेदांत कहते हैं, जिसकी संख्या कितनी है? 108 बताई गई है। उपनिषदों की संख्या कितनी है? 108 है। इसमें प्रमुख उपनिषदों पर शंकराचार्य ने भाष्य लिखा है। इसमें प्रमुख उपनिषदों पर शंकराचार्य ने भाष्य लिखा है, जैसे ईस, केन, कठ प्रश्न, मुंड, मांडुक, तैत्रेय, ऐत्रेय, छांदोग्य, बृहदारण्यम, एकम दशा, अर्थात इतने उपनिषदों पर जो है शंकराचार्य ने जो है भाष्य लिखा है। इसके अलावा देखा जाए साहित्य में कला की चर्चा, अर्थात जो भारतीय धर्म ग्रंथ हैं, जो भारतीय आपके धर्म ग्रंथ हैं, इसके अलावा विद्वानों द्वारा जो लिखी गई साहित्य हैं, उसमें कला के बारे में किस चीज का वर्णन किया गया है, कला के संदर्भ में क्या-क्या बताया गया है, तो इसकी चर्चा हमको जो है साहित्य में कला की चर्चा करनी है। साहित्य में कला की चर्चा अर्थात जो आपका वेद हो गया, ठीक है, आपके पुराण हो गए, तमाम प्रकार के जो आपके ग्रंथ हैं, उसमें जो है कला के बारे में किन-किन चीजों का उल्लेख किया गया है। अब इसमें जो है साहित्य में कला की चर्चा होगी, ठीक है। इसके पहले अगर देखा जाए तो हमने इसके पहले जो है अगर इस पार्ट से देखा जाए तो हमने आपको बताया जो हमने हड़प्पा कालीन सभ्यता के बारे में बताया। यहां से भी देखा जाए तो यहां से भी हमको जो है 5 से 7 क्वेश्चन आपका इस पार्ट से मिलता है, जो इसके पहले हमने बताया जो हड़प्पा कालीन सब हड़प्पा कालीन कला के अंतर्गत, हड़प्पा कालीन कला के अंतर्गत देखा जाए तो 5 से 7 क्वेश्चन पढ़ा जो है आता है। और यह भी पार्ट जो है बिल्कुल आसान सा है, मनोरंजक पार्ट है, एक बार आप पढ़ लेंगे तो इन सब चीजों को आप भूलेंगे नहीं। आगे वैदिक काल और साहित्य में कला की चर्चा कर अगर देखना है तो वैदिक काल से आपके कभी-कभी 1 से 2 क्वेश्चन पूछ लेता है, लेकिन साहित्य में कला की जो चर्चा वाला पार्ट है यहां से निश्चित तौर पे आपको यहां से 3 से जो है 4 क्वेश्चन आपको यहां से पूछे जाते हैं। आगे है आपका बौद्ध तथा जैन धर्म। आगे आपका क्या है? बौद्ध तथा जैन धर्म। अब यहां पर देखते हैं वैदिक काल में आपने देखा वैदिक काल की जानकारी हमको वैदिक साहित्य के माध्यम से प्राप्त होती जिसमें वेद, ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषद हैं। इस काल में यह काल देखा जाए तो इसमें यह काल क्या था? यह कर्मकांड प्रधान समय था।
और वहां पर देखा गया है इन कर्मकांडों के द्वारा अनेक प्रकार की समाज में कुरीतियां आती हैं और बाद में चलकर जो है इन कर्मकांडों के विरुद्ध में जो है अनेक धार्मिक नेता जो है हमारे सामने प्रस्तुत होते हैं, जिसमें कौन से हैं, जिसमें महत्वपूर्ण जो है आपके गौतम बुद्ध हैं और कौन है, महावीर स्वामी हैं। बौद्ध धर्म के संस्थापक जो है गौतम बुद्ध और जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर जो है महावीर स्वामी ने जो है इन जो है कर्मकांडों का क्या किया, विरोध किया और समाज को जो है, समाज को जो है सुधारने का जो है यहां पर प्रयास किया। अर्थात जो समाज में जो सामाजिक बुराइयां थी उसको दूर करने के लिए इन लोगों ने जो है प्रयास किया यहां पर। ठीक है, यहां से भी देखा जाए बौद्ध तथा जैन धर्म से भी हमको जो है तीन से लेकर पांच प्रश्न तक जो है इस क्षेत्र से भी पूछे जाते हैं। चलिए अब यहां पर देखिएगा अगला पार्ट है ऐतिहासिक गुफा। ध्यान दीजिएगा, अगला पार्ट है आपका ऐतिहासिक गुफा। यह पार्ट आपके लिए जो है, जो प्राचीन कला है उसमें सबसे महत्वपूर्ण जो है आपका यह ऐतिहासिक गुफा है। ऐतिहासिक गुफा यहां से देखा जाए तो यहां से करीब 10 से लेकर 12 या 15 क्वेश्चन तक यहां से पूछा जाता है। यहां पर अगर आप गुफाएं देखेंगे ऐतिहासिक काल की प्राचीनतम गुफा के बारे में अगर बात करते हैं तो देखिए जो इस काल की जो ऐतिहासिक काल की गुफा है, यह गुफाएं जो है मानव निर्मित कल जो है गुफाएं हैं। अर्थात आपने इसके पहले आपने प्रागैतिहासिक काल की गुफा देखा, जो प्रागैतिहासिक काल की गुफा थी वह वह जो है प्राकृतिक गुफा थी, वह प्रकृति निर्मित गुफा थी, उसमें जो है उस गुफा के निर्माण में मानव का कोई योगदान नहीं था। लेकिन जो ऐतिहासिक काल की गुफाएं हैं यह मानव द्वारा जो है निर्मित गुफाएं हैं, अर्थात इन गुफाओं का निर्माण जो है जो है मनुष्यों ने किया या राजवंशों द्वारा किया गया, या तो जो जैन और बौद्ध भिक्षु थे उनके द्वारा किया गया, या शासकों के संरक्षण में ये गुफाएं बनवाई गई। और इस समय की जो गुफाएं हैं वह किसी न किसी धर्म से संबंधित हैं। अगर देखा जाए तो भारत में जो है भित्ति चित्रकला का जो है सबसे प्राचीन, भारत में देखा जाए भित्ति चित्रण का जो है ऐतिहासिक काल की सबसे प्राचीन गुफा वह क्या है आपका जोगी मारा का गुफा, जो कहां पर स्थित है आपका छत्तीसगढ़ में स्थित है। इसके बाद अजंता और अलोरा की गुफा जो कहां पर आपके महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में स्थित है। जो अजंता की गुफा है यह बौद्ध धर्म से संबंधित है, यह बौद्ध धर्म के हीनयान और महायान दोनों से संबंधित है। अगर हम अलोरा गुफा की बात करते हैं यह बौद्ध धर्म, हिंदू धर्म और जैन धर्म से क्या है यह संबंधित है। जोगी मारा की गुफा जो है यह जैन धर्म से संबंधित है। बाघ की गुफा की बात करते हैं यह मध्य प्रदेश के जो है धार जिले में स्थित है। इसके अलावा बादामी की गुफा है सित्तनवासल की गुफा आपके कहां पर स्थित है? यह सित्तनवासल गुफा तमिलनाडु में स्थित है, जो जैन धर्म से संबंधित है। सिंगीरिया गुफा कहां पर स्थित है? यह श्रीलंका में स्थित है, जो बौद्ध धर्म से संबंधित है। एलिफेंटा गुफा आपके महाराष्ट्र के मुंबई में स्थित है, जो शैव धर्म से संबंधित है। उदयगिरी गुफा कहां पर स्थित है? यह आपके मध्य प्रदेश में स्थित है। इसके अलावा उदयगिरी खंडगिर गुफा, उदयगिरी खंडगिर गुफा जो है आपके यह उड़ीसा में स्थित है। अगर यहां पर उड़ीसा में स्थित जो उदयगिरी गुफा है, इसी में आपका हाथी गुफा अभिलेख पाया जाता है। इसके अलावा भांजा गुफा हो गया, कार्ले गुफा हो गया, जुन्नार की गुफाएं हो गई, नासिक गुफा हो गया, कन्हेरी गुफा है। यह जो ऐतिहासिक काल की गुफाएं हैं, यह निश्चित तौर पे जो है बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट है। यहां से संबंधित देखा जाए तो 10 से 15 तक के क्वेश्चन मिलते हैं और बिल्कुल आसान सा प्रश्न आप पढ़ेंगे तो एक भी प्रश्न जो है गलत होने के चांस जो है आपका नहीं है। आइए चलते हैं, अब हम देखते हैं आगे जो है पोथी चित्रण की बात करते हैं। आगे जो है प्राकृतिक चित्रकला या हम जिसको पोथी चित्रण कहते हैं, जिसको हम कहते हैं, यहां पूछा जाता है पोथी चित्रण की शुरुआत मानी जाती है पाल शैली और जैन शैली। शुरुआत कहां से हुई? पाल शैली, और किसमें कौन सा है आपका जैन शैली है। जो पाल शैली है, पाल शैली को हम पूर्वी शैली कहते हैं और पाल शैली जो है यह बौद्ध धर्म से संबंधित है। इसको संरक्षण देने में जो है पाल शासकों का योगदान माना जाता है। जो जैन शैली है, जैन शैली को हम अपभ्रंश शैली भी कहते हैं। जो जैन शैली है इसको जो है पश्चिमी शैली कहा जाता है। यह पोथी चित्रण के अंतर्गत आते हैं। इसमें लघु प्रकार के जो है चित्र बनाए गए हैं। इसमें कैसे चित्रण है? इसमें जो है लघु चित्रण जो है यहां पर बनाए गए हैं। चलिए पहले आप जो है सिलेबस के बारे में आप लोग सुन लीजिए, ठीक है। तब जो आपके जवाब हैं, जो आप सवाल पूछ रहे हैं उसके बारे में जो है हम आप लोगों के सभी लोगों के जो है जवाब देंगे, ठीक है। आप लोग निश्चिंत रहिए। पहले आप सिलेबस के बारे में जो है बहुत अच्छे ढंग से देख लीजिएगा। अगर आप पूरा सिलेबस ही पढ़ लेते हैं तो यहां से निश्चित रूप से आपको बहुत सारी जानकारियां मिल जाएंगी। सबसे पहले सबसे मुख्य जानकारी कि हमको क्या पढ़ना है, सबसे महत्वपूर्ण जानकारी यह हो जाएगी हमको क्या इसमें पढ़ना है। चलिए आगे देखा जाए तो यहां पर जो है भारतीय मूर्तिकला के अंतर्गत अगर देखा जाए इसके बाद जो है भारतीय मूर्तिकला में आपको गांधार शैली, मथुरा शैली पढ़ना है। जो गांधार शैली और मथुरा शैली है, यह दोनों जो है यह मूर्तिकला शैली के अंतर्गत आती है। गांधार शैली और मथुरा शैली यह क्या है, यह जो है दोनों जो है मूर्तिकला शैली के अंतर्गत आती हैं। यह दोनों शैलियां जो है यह कनिष्क के शासनकाल से संबंधित हैं, अर्थात यह जो है कनिष्क के क्या हैं, कनिष्क से संबंधित हैं। जो गांधार शैली है इस पर हमको जो है यूनान कला का जो है यूनान कला का प्रभाव जो है दिखाई देता है। और इस कला में जो है देखा जाए तो यहां पर जो है बौद्ध धर्म से संबंधित जो है यहां पर मूर्तियां बनाई गई हैं। मथुरा कला देखा जाए तो इसको यह जो है शुद्ध भारतीय कला है, शुद्ध भारतीय जो है मूर्ति कला शैली है। इसमें जो है बौद्ध धर्म के साथ साथ जैन धर्म और जो है आ, हिंदू धर्म से संबंधित जो है यहां पर मूर्तियां जो है पाई गई हैं। अर्थात गौतम बुद्ध की प्राचीन मूर्ति और उसके बाद भगवान विष्णु की मूर्ति, कनिष्क की मूर्ति, ये सब जो है मथुरा शैली से हमको जो है प्राप्त होते हैं। इसके बाद आगे चलेंगे, यहां से भी लगभग देखा जाए तो एक से दो प्रश्न आपको यहां पर निश्चित रूप से पूछते हैं। पाल शैली, जैन शैली से भी आपके जो है दो से तीन क्वेश्चन आपको इस पार्ट से भी पूछते हैं। आगे आपका है गुप्तकालीन कला। गुप्तकालीन कला में जो सबसे महत्वपूर्ण पार्ट है वह मंदिर स्थापत्य से संबंधित है। वह क्या है आपका गुप्तकालीन कला में जो सबसे महत्वपूर्ण पार्ट है वह मंदिर स्थापत्य से संबंधित जो है कि जो है यहां पर दिखाई देता है। भारत में देखा जाए कि जो मंदिर निर्माण का, ठीक है, जो मंदिर निर्माण की जो प्राचीनता दिखाई देती है, ठीक, वह कब दिखाई देती, वह गुप्त काल से जो है हमको दिखाई देती है। तो यहां पर जो है जो गुप्तकालीन कला है उसमें जो महत्वपूर्ण पार्ट है वह मंदिर स्थापत्य कला है। अर्थात भारत में जो आदर्श मंदिर बनने लगे वह गुप्त काल से ही बनने चालू हुए। आगे हम देखते हैं कि पूरे भारत में जो है मूर्ति जो है मंदिर स्थापत्य के कार्य हुआ। क्षेत्र के आधार पर, उनके बनावट के आधार पर उनको तीन भागों में बांटा गया। एक को कहा गया नागर शैली, बेसर शैली और क्या है द्रविड़ शैली। नागर शैली के अगर मंदिरों का क्षेत्र देखा जाए तो हिमालय से लेकर विंध्यन तक पर्वत, विंध्यन पर्वत के बीच का जो क्षेत्र है वहां पर नागर शैली मंदिर स्थापत्य हुए। उसके बाद जो है विंध्यन पर्वत से लेकर कृष्णा नदी तक का जो क्षेत्र है वहां पर बेसर शैली मंदिर का निर्माण हुआ। उसके बाद कृष्णा नदी से लेकर आप जो है दक्षिण तक जो भाग है वहां पर जो है द्रविड़ शैली मंदिर का निर्माण हुआ। अगर देखा जाए तो इन तीनों में सबसे पहले जो है किसका प्रारंभ होता है, सबसे पहले नागर शैली के मंदिर बनने चालू होते हैं, लेकिन सबसे पहले ही जो है बनना चालू हुआ और सबसे पहले इस पर रोक लग जाता है, क्योंकि तमाम प्रकार के जो है विदेशी आक्रमण होते हैं, इस्लामों का आक्रमण होता है और भारत पर जो जो भी आक्रमण हुआ है वह उत्तर भारत क्षेत्र में हुआ है और इस्लाम जो इस्लामिक इस्लामों का जो है जो पहला राज्य स्थापित होता है उनका जो मूल प्रभाव था वह उत्तर भारत में था। इसीलिए नागर शैली के मंदिर बनना भी उत्तर भारत में स्टार्ट हुआ और सबसे पहले यहां पर खत्म हुआ। अगर द्रविड़ शैली की बात करते हैं, द्रविड़ शैली में जो है मंदिर जो है काफी दिनों तक जो है मंदिर निर्माण होता रहा। चलिए आगे देखते हैं, अर्थात मंदिर स्थापत्य में तीन शैलियां हैं, नागर शैली, बेसर शैली, द्रविड़ शैली। नागर शैली का जो क्षेत्र हमने बताया बताया वह जो है हिमालय से लेकर जो है विंध्यन क्षेत्र तक, बेसर शैली का जो है विंध्यन क्षेत्र से कृष्णा नदी तक, उसके बाद द्रविड़ शैली जो है कृष्णा नदी से लेकर सुदूर दक्षिण भारत तक। चलिए आगे बात कर लेते हैं। अब यहां पर देखा जाए तो मंदिर स्थापत्य कला से भी जो है यहां से भी जो है करीब जो है तीन से पांच प्रश्न पूछे जाते हैं। तीन से पांच प्रश्न जो है यहां से भी पूछे जाते हैं। इसके बाद आप यहां से शुरुआत होता है मध्यकालीन कला। मध्यकालीन कला की शुरुआत कब होगी? जब भारत पर जो है, जब भारत पे जो है इस्लामिक अधिकार हो जाएगा, वहीं से आपका जो है मध्यकालीन कला मध्यकालीन इतिहास चालू होगा, मध्यकालीन इतिहास का वहां से प्रारंभ होगा। और इस काल में आप देखते हैं जो प्रारंभ होता है वह सल्तनत कालीन कला से प्रारंभ होता है, जिसमें आप कौन-कौन सी कलाएं पढ़ेंगे, जिसमें आपका मस्जिद निर्माण कला पढ़ेंगे, स्थापत्य कला पढ़ेंगे। इसके अलावा जो है यहाँ पर स्थापत्य कला तो सब कुछ, अर्थात देखा जाए तो जो इस्लामिक धर्म ग्रंथों में चित्रकला और मूर्तिकला को निषिद्ध बताया गया है। और ये क्या थे, जो सल्तनत कालीन शासक थे वे क्या वे जो है इस्लामिक धर्म ग्रंथों के आधार पे जो है यहां पर शासन किया। अर्थात इनके समय में चित्रकला और मूर्तिकला नहीं दिखेगा, इस समय जो है हमको सर्वाधिक स्थापत्य कला का प्रभाव दिखाई देगा। अर्थात सल्तनत कालीन कला के अंतर्गत हम क्या पढ़ेंगे, इस समय जो है हम मस्जिद पढ़ेंगे, इस समय हम मकबरा पढ़ेंगे, इस समय जो है हम यहां पर किले का निर्माण पढ़ेंगे। आज जो चीजें जो है हम जो है सल्तनत कालीन कला के अंतर्गत पढ़ेंगे, जिनका समय देखा जाए आठवीं से लेकर सोलहवीं सदी ईस्वी तक माना जाता है। यह आपके जो है, यह देखा जाए तो यह आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन तब पर भी यहां से जो है दो से तीन प्रश्न आपके यहां से पूछे जाते हैं। इसके बाद देखा जाए तो मुगल कालीन कला आता है। मुगल कालीन कला जो है, यहां मुगल काल की स्थापना का श्रेय जो है बाबर को है। इसके बाद कौन हुआ, हुमायूं हुआ, अकबर हुए, जहांगीर हुए, शाहजहां हुए और औरंगजेब हुए। अगर देखा जाए तो मुगल शैली, मुगल शैली का प्रारंभ करने का श्रेय किसको है, अकबर को है। अकबर के शासन काल को साहित्य कला का स्वर्णकाल कहा जाता है। आगे हम देखते हैं जहांगीर के शासन काल को, जहांगीर के शासन काल को चित्रकला का स्वर्णकाल कहा जाता है। आगे आप देखेंगे शाहजहां, शाहजहां के शासनकाल को मुगल कला का स्वर्णकाल या स्थापत्य कला का स्वर्णकाल कहा जाता है। और औरंगजेब जानते हैं इन शासकों में, मुगल कालीन शासकों में सबसे कट्टर और धर्मांध कौन था, यह औरंगजेब था।
मुगल कालीन शासकों में सबसे कट्टर और धर्मांध कौन था? औरंगज़ेब था। औरंगज़ेब ने अपना जो है शासन का संचालन जो है इस्लामिक धर्म ग्रंथों के आधार पे किया और इस्लामिक धर्म ग्रंथों में चित्रकला और मूर्तिकला क्या था? निषिद्ध था। इसी समय जो है जो दरबारी कलाकार थे, जो राजाश्रित कलाकार थे, वह क्या हुए? मुगल दरबार से अनेक क्षेत्रों में जो है पलायन करते हैं। यहां से भी देखा जाए तो इस पार्ट से भी जो मुगल कालीन कला है, यहां से आपको 10 से जो है 12 प्रश्न जो है आपको यहां से मिलेंगे। चलिए आगे देखा जाए तो आगे आपका राजस्थानी कला आता है। जो राजस्थानी कला है वह देखा जाए तो मुगल कालीन के समकालीन है। वह क्या है? वह मुगलों के जो है समकालीन पाया जाता है। राजस्थानी कला को हम विशुद्ध भारतीय कला कहते हैं। यह जो राजस्थानी कला है, यह जो है यह लघु चित्र शैली है। यह क्या है? यह जो है लघु चित्रकला है या लघु चित्र जो है यह शैली है। यह जो है मुगल के समकालीन है। इसको हम शुद्ध भारतीय कला कहते हैं, लेकिन इस पर मुगल कला का जो है हमको यहां पर प्रभाव दिखाई देता है। यहां पर देखा जाए तो राजस्थान के जो है भौगोलिक पृष्ठभूमि से अर्थात राजस्थान क्षेत्र को जो है कला की दृष्टि जो है चार भागों में बांटा गया है। क्या कौन कौन सा है आपका? मेवाड़ हो गया, मारवाड़ हो गया, ढूढ़ाड़ हो गया और हड़ौती है। ठीक, अर्थात राजस्थानी कला को जो है भौगोलिक दृष्टि से चार भागों में विभाजित किया गया है, मेवाड़, मारवाड़, ढूढ़ाड़ और हड़ौती। राजस्थानी कला का जो सबसे प्राचीनतम चित्र मिलता है वह मेवाड़ शैली से संबंधित है, जिस पर हमको अपभ्रंश शैली का जो है प्रभाव दिखाई देता है। इसके अंतर्गत कई उपशैलियां हैं, उदयपुर, देवगढ़, नाथद्वार हैं। मारवाड़ शैली में जोधपुर, बीकानेर, किशनगढ़, अजमेर, नागौर है। हड़ौती शैली में आपका कोटा, बूंदी और झालावाड़ है। ढूढ़ाड़ शैली में जयपुर, अलवर, उनियारा, शेखावटी आदि है। जो यह क्षेत्र भी है, राजस्थानी कला का यह क्षेत्र भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। यह पार्ट आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। वैसे तो आपका जो सिलेबस है सारा का सारा सिलेबस ही महत्वपूर्ण है। राजस्थानी कला से देखा जाए तो यहां से पांच से लेकर सात प्रश्न पूछे जाते हैं। आगे हम बात करते हैं, इसके बाद जो है आपका पहाड़ी कला आता है। इसके बाद कौन सा है आपका? पहाड़ी शैली। ध्यान दीजिएगा, अब बात आती है कि पहाड़ी शैली किसे कहते हैं। पहाड़ी शैली किसे कहते हैं? अब आप देखेंगे कि जो हिमालय का क्या है, जो हिमालय का जो है तलहटी भाग है, जो हिमालय का तलहटी भाग है, यहां पर कई राज्य हैं, जैसे आपका जो है जम्मू कश्मीर हो गया, जैसे आपके हिमाचल प्रदेश हो गए, उत्तराखंड हो गया, पंजाब क्षेत्र हो गया, यह जो है हिमालय के तलहटी भाग हैं। यहां पर जो कला शैलियां विकसित हुई, पहले लोकल स्तर के नाम थे, लेकिन बाद में विद्वानों ने जो है यहां पर देखा कि यह जो चित्रकला शैलियां हैं वह क्या है, हिमालय के तलहटी क्षेत्रों में है, उनका एक सामूहिक नाम दिया जिसको हम क्या कहते हैं, जिसको हम पहाड़ी शैली के नाम से जानते हैं। यहां पर कुछ लोगों का मानना है कि जो पहाड़ी शैली का विकास है वह मुगल दरबार से भागे हुए कलाकारों द्वारा हुआ। यह निश्चित है कि मुगल दरबार से भागे हुए कलाकार जो है वह पहाड़ी क्षेत्रों में जाते हैं, लेकिन उन कलाकारों के द्वारा जो है पहाड़ी शैली जो है जन्मी, यह चीज गलत है। यहां पर जो है बताया जाता है पंडित सेऊ और तथा उनके परिवार के द्वारा जो है पहाड़ी शैली जो है यहां पर जन्मा। उसके बाद अनेक कलाकारों के जो है सामूहिक योगदान के द्वारा जो है पहाड़ी शैली जो है का विकास हुआ। और इन पहाड़ी शैली में जो सबसे महत्वपूर्ण शैली मानी जाती है वह कौन सी है, वह आपका कांगड़ा शैली है। चलिए इसके अलावा देखा जाए तो दक्षिणी शैली की बात करते हैं तो उसमें आपका दक्षिणी शैली के अंतर्गत बीजापुर, गोलकुंडा और हैदराबाद है। आप देखते हैं कि बहमनी साम्राज्य आपने देखा होगा, बाद में बहमनी साम्राज्य अनेक भागों में टूट जाता है और वहीं टूटने के बाद जो है उस जो क्षेत्र हैं वह क्या थे, वे मुस्लिम साम्राज्य थे। और वहां पर जो है जो कला शैलियां विकसित हुई उसमें जो महत्वपूर्ण है वह बीजापुर, गोलकुंडा और कौन सा है, हैदराबाद है। चलिए अब आगे देखते हैं। अब देखा जाए भारतीय आधुनिक लोक कला की बात करते हैं। भारतीय आधुनिक लोक कला की शुरुआत कब होती है? जब भारत पर अंग्रेजों का अधिकार प्रारंभ होता है, जब भारतीय क्षेत्रों पर जो है और जो है अंग्रेजों का अधिकार जब प्रारंभ होता है, जब भारतीय राजघराने क्या हो गए, समाप्त होने लगे, उन राजघरानों पर जो है अंग्रेजों का अधिकार होने लगा, तब उस समय क्या था, जो राजाश्रित कलाकार थे वे जाएंगे कहां पर। कुछ कलाकार जो है बाजारों की तरफ चले गए, कुछ कलाकार जो लोक कलाएं थी उधर चले गए। तो यहां पर उसी समय जो है अनेक लोक कला का जो है विकास हुआ, अनेक लोक कला का प्रभाव दिखाई देता है। उसमें आपका बंगाल का पटुआ कला है, कालीघाट के पटचित्र हैं, उड़ीसा के पटचित्र हैं, नाथद्वार के पटचित्र हैं, मैसूर चित्रकला शैली है, इसके साथ साथ तंजौर चित्रकला शैली है। भारत में उसी समय अंग्रेजों के साथ जो है अनेक विदेशी कलाकारों का आवागमन होता है। उसी समय अंग्रेजों के साथ जो है भारत में अनेक विदेशी कलाकारों का आवागमन होता है। और कुछ कलाकार जो है भारत में यहां पर लोगों ने देखा कि जो है जो भी विदेशी कलाकार भारत में गए वह ज्यादा धन संपत्ति लेकर आए, तो अर्थात इस धन संपदा के कारण अनेक चित्रकार जो है विदेशों से जो है भारत में उस समय आते हैं। उसके बाद देखा जाए तो आगे है कंपनी शैली। कंपनी शैली, अब बात आती है कंपनी शैली किसे कहते हैं।
अर्थात अंग्रेजों यहां पर देखा जाए तो वह शैली जिस पर क्या था, यूरोपीय प्रभाव था। अर्थात ऐसी शैली, ऐसी चित्रण शैली जिस पर क्या था, यूरोपीय प्रभाव था। अर्थात चित्रकला की ऐसी विधा जिस पर क्या था, यूरोपीय प्रभाव था, अर्थात जिस पर यूरोपीय माध्यम से जो है चित्रण किया गया, उसको हम क्या कहते हैं, कंपनी शैली कहते हैं। अब ध्यान दीजिएगा, जैसे कोई भी चित्रकला शैली होती, कोई भी चित्रकला बनता है, कोई भी चित्र बनता है तो एक क्या होता है, एक चित्र का विषय होता है, दूसरा क्या था, दूसरा जो है माध्यम होता है। दूसरा क्या होता है, चित्रकला का माध्यम, या जिसको हम क्या कहते हैं तकनीक, किस माध्यम से जो है चित्र बने। अगर आपसे कोई कहता है कि आप चित्र बनाइए, सबसे पहला आपका सवाल होगा किसका चित्रण करना है, तो वह क्या हो गया, वह विषय है। किस प्रकार से चित्रण करना है, किस तकनीक से चित्रण करना है, वह क्या हो गया आपका माध्यम और तकनीक। देखिए कंपनी शैली में जो चित्रों का विषय था वह क्या था, वह विषय तो भारतीय ही था। वह क्या था, विषय तो भारतीय था, लेकिन जो चित्रण तकनीक थी, जो भारत की परंपरागत कला था, उसका हास्य होता है। और यहां पर हम देखते हैं विदेशी चित्रण तकनीक अपनाई जाती है, अर्थात यहां पर जो भारत की परंपरागत तकनीक छोड़कर जो है यहां पर तैल चित्रण का जो है यहां पर शुरुआत होता है। अर्थात यहां यूरोपीय जो है विधियों के माध्यम से जो है चित्रण तकनीक अपनाई गई, वही क्या कहलाता है आपका कंपनी शैली। अर्थात जब भारतीय चित्रण शैली पर जो है यूरोपीय चित्रकला का, यूरोपीय चित्रण शैली का प्रभाव बढ़ता है, तो वही क्या है कंपनी शैली। और कंपनी शैली के जो चित्रण हमको मिलते हैं वह कहां से मिला, पटना से। तो यहां पर देखिएगा कंपनी शैली का जो मुख्य केंद्र क्या था वह पटना था, इसीलिए इसको हम पटना शैली कहते हैं। अब क्वेश्चन पूछता है कंपनी शैली में चित्रण करने वाला प्रथम भारतीय चित्रकार कौन था? कंपनी शैली में चित्रण करने वाला प्रथम भारतीय चित्रकार कौन था? वह चित्रकार कौन है? राजा रवि वर्मा। इस पार्ट से अगर जो पूरा पार्ट देखा जाए, जितना हमने आपको बताया, राजा रवि वर्मा से स्वतः जो है दो क्वेश्चन आपके राजा रवि वर्मा से पूछता है। कंपनी शैली से एक या दो क्वेश्चन पूछते हैं। इसके पहले जो हमने आपको बताया कि जो आपकी लोकल कलाएं थी, जैसे हमने आपको बंगाल का पटुआ कला, काली घाट के पटचित्र हो गए, उड़ीसा के पटचित्र हो गए, नाथद्वार के पटचित्र हो गए, मैसूर चित्रकला शैली, तंजौर चित्रकला शैली, भारत में विदेशी प्रभाव, तो इस क्षेत्र से हमको दो तीन प्रश्न मिलते हैं। अगर हम कंपनी शैली से देखते तो यहां से एक दो प्रश्न मिलता है और राजा रवि वर्मा से भी एक दो प्रश्न आपसे कम से कम पूछता है। चलिए अब आगे चलते हैं।
अब देखिए इसी के बाद देखा जाए तो यहां पर पुनरुत्थान शैली प्रारंभ होता है। पुनरुत्थान शैली मतलब भारत की परंपरागत कला को पुनर्स्थापित किया गया। भारत की परंपरागत कला को क्या किया गया? पुनर्स्थापित किया गया। और किसके द्वारा स्थापित किया गया? बंगाल के जो है कलाकारों द्वारा स्थापित किया गया। इसी को हम क्या कहते हैं? बंगाल शैली। आपने देखा भारत की जो परंपरागत कलाएं थी, जो भरा भारत की जो चित्रण की जो परंपरागत तकनीक थी, उस पर बीच में आपने देखा यूरोपीय चित्रण का प्रभाव पड़ा। वही क्या था? कंपनी शैली थी। लेकिन बाद के चित्रकारों द्वारा क्या किया गया? भारत की परंपरागत चित्रों को जो है पुनर्स्थापित करने का प्रयास किया गया। हाँ, निश्चित तौर पे उसमें नवीनता थी। उसमें क्या थी? उनमें नवीनता थी। वहां पर इसकी शुरुआत जो है बंगाल के कलाकारों द्वारा किया गया। तो यहां पर बंगाल शैली के प्रणेता कौन है? ईवी हैवेल हैं। और बंगाल शैली के जनक कौन माने जाते हैं? अवनींद्रनाथ टैगोर माने जाते हैं। इसके अलावा बंगाल शैली के जो है, बंगाल शैली के कलाकारों में नंदलाल बसु हैं, असित कुमार हल्दर साहब हैं, क्षितिनाथ मजुमदार हैं, शैलेंद्र नाथ डे हैं, देवी प्रसाद राय चौधरी हैं, अब्दुल रहमान चुगताई हैं, शारदा चरण वकील हैं, मुकुल चंद्र डे हैं, सुधीर रंजन खास्तगीर, के वेंकटप्पा, कनु देसाई, समरेंद्र नाथ गुप्त, शैलोज मुखर्जी, विनोद कुमार बिहारी मुखर्जी, राम किंकर बैज आदि आते हैं। यहां पर देखा जाए तो राम किंकर बैज अगर देखा जाए तो अब विनोद बिहारी मुखर्जी, ठीक है, यह जो है स्वतंत्र कलाकार के रूप में आते हैं। यह विनोद बिहारी मुखर्जी और राम किंकर बैज, यह जो है निश्चित तौर पर यह बंगाल के कलाकार हैं, लेकिन यह बंगाल शैली से संबंधित नहीं है। और ये दोनों के दोनों जो है नंदलाल बसु के क्या हैं, परम शिष्य माने जाते हैं। इस बंगाल शैली से अगर देखा जाए तो यहां से जो है पांच से दस प्रश्न जो है यहां से पूछे जाते हैं। पांच से सात क्वेश्चन आपको वहां से पूछा जाए। चलिए आगे देखा जाए, अनेक ऐसे चित्रकार हैं जो बंगाल से ही संबंधित थे, लेकिन वह बंगाल शैली में चित्रण नहीं करते थे। ठीक है, वह स्वतंत्र, उनकी चित्रण करने की जो है स्वतंत्र प्रविधि थी। उसके अंतर्गत अगर चित्रकारों को देखा जाए तो उसमें कौन कौन से हैं, उसमें देखा जाए तो गगनेंद्र नाथ टैगोर हैं, जो अवनींद्र नाथ टैगोर के बड़े भाई हैं, रविन्द्रनाथ टैगोर हैं जो इनके क्या हैं, चाचा हैं, यामिनी रंजन राय हैं, और कौन है, अमृता शेरगिल हैं। इसके अलावा देखेंगे रणवीर सिंह बिष्ट हो गए, ललित मोहन सेन हो गए, जगन्नाथ मुरलीधर अहिवासी हो गए, यज्ञेश्वर शुक्ल हो गए, रविशंकर राउल, शैलोज मुखर्जी, निकोलस रोरिक हो गए, जॉर्ज किट, वाल्टर लैंगहैमर आदि कलाकार हैं। चलिए इसके बाद देखा जाए, अब यहां पर आपने देखा कि बंगाल में, बंगाल में जो प्रभावी शैली थी, आधुनिक काल में के प्रारंभ में जो बंगाल में जो सबसे प्रभावी शैली थी वह बंगाल शैली थी। अब धीरे धीरे क्या था, एक समय की नवीनता जो है काफी दिनों के बीतने के बाद वह जो है परंपरागत के रूप में आ जाता है। अब अब उस समय के जो नवीन कलाकार थे, उस समय के जो नवीन कलाकार थे वह क्या हुए, वह जो है वहां पर उन्होंने देखा कि जो बंगाल शैली है उसमें रूढ़ता है, उसमें परंपरागत चीजें ज्यादा हैं, उसमें नवीनता नहीं है। इसीलिए बंगाल के नव युवक कलाकारों ने एक नए कला ग्रुप की स्थापना किया, जिसको किस कौन किस नाम से जाना जाता है, जिसको हम कलकत्ता ग्रुप के नाम से जानते हैं, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरालीस में हुआ। इसके संस्थापक प्रदोष गुप्त हैं। इसके अलावा इसमें रथिन मित्रा, नीरज मजुमदार, परितोष सेन, गोपाल घोष, हेमंत मिश्रा, सुभो टैगोर, जैनुल आब्दीन आदि कलाकार जो है माने जाते हैं। अब ध्यान दीजिएगा यहां पर, अब यहां पर जो कलकत्ता ग्रुप के जो प्रदर्शनियां हुई, चित्र आप चित्रण कार्य करेंगे, कोई भी कलाकृतियों का निर्माण करेंगे, स्थापत्य कला को छोड़ दिया जाए, स्थापत्य कला की प्रदर्शनियां कैसे लग सकती हैं वो तो वहीं पर, लेकिन जो चित्रकला मूर्तिकला की जो प्रदर्शनियां लगती हैं, यहां पर देखा गया कि कलकत्ता ग्रुप की जो प्रदर्शनियां हुई वह सारी की सारी प्रदर्शनियां जितनी हुई वह कहां पर हुई, मुंबई में हुई। और मुंबई के कला नवयुवक कलाकारों ने क्या किया, एक नए कला ग्रुप को जन्म दिया, जिसको हम क्या कहते हैं, जिसको हम पैक ग्रुप कहते हैं, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ सैंतालीस में हुई। पैक ग्रुप के संस्थापक प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप, जिसके संस्थापक F N Souza, Francis Newton Souza हैं। उनके मूल सदस्यों में एस एच रजा, ठीक है, सैयद हैदर रजा, कृष्ण हवलाजी आरा, और इससे संबंधित महत्वपूर्ण में जो है मकबूल फिदा हुसैन साहब हैं, सदानंद बाकरे हैं, हरि अंबादास गाडे हैं, कृष्ण खन्ना, अकबर पद्मश्री आज जो है यहां पर जो है कलाकार जो है माने जाते हैं। निश्चित तौर पर अगर आप इस पार्ट में करते हैं, यहां से भी हमको जो है तीन चार क्वेश्चन आपको यहां से मिलेगा, तीन चार क्वेश्चन आपको जो है इस पार्ट से आपको मिलने के चांस हैं। चलिए आगे देखा जाए तो जो आपका प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप था, बाद में इसके कलाकार कोई न्यूयॉर्क बस गया, कोई पेरिस बस गया, धीरे धीरे जो है आपका प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप समापन हो गया। अब वहां के कलाकार जो है एक नए जो है कला ग्रुप की स्थापना करते हैं, जिसको हम किस नाम से जानते हैं, जिसको हम बॉम्बे ग्रुप के नाम से जानते हैं, जिसका स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ। बॉम्बे ग्रुप के नेता कलाकार के के हब्बर हैं। इसके अलावा हरि अंबादास गाडे, एस डी झावड़ा, डीजी कुलकर्णी साहब हैं, वी एस गायतोंडे, मोहन सामंत हैं, एस डी पलस्कर साहब हैं, श्याम बख्श झावड़ा हैं, एन एस बेंद्रे हैं। कौन है? एन एस बेंद्रे है, साबावाला हैं, बाबूराव सातवलेकर हैं, तैयब मेहता हैं, हर किशन लाल अंबादास आदि कलाकार जो है बॉम्बे ग्रुप से संबंधित माने जाते हैं। चलिए आगे अगर हम देखा जाए तो दिल्ली शिल्प चक्र, यहां पर बहुत ही महत्वपूर्ण आपका है। दिल्ली शिल्प चक्र की चर्चा करते हैं, अर्थात जब भारत का विभाजन हुआ, जब भारत का विभाजन हुआ, जब भारत भारत और पाकिस्तान दो भागों में बढ़ता है, तो उस समय पाकिस्तान के अनेक कलाकार जो है भारत आए और अधिकांशतः देखते हैं उस समय जो कलाकार बसे वह दिल्ली में बसे। पहले तो दिल्ली के जो है पुराने कला संस्थाओं से जुड़े, लेकिन उनको वह सम्मान नहीं मिला जो सम्मान मिलना चाहिए था। वे कलाकार जो है अपने यहाँ के नौ युवक कलाकारों के साथ मिलकर एक नए कला ग्रुप की स्थापना करते हैं, जिसको हम दिल्ली शिल्प चक्र कहते हैं, जिसकी स्थापना 25 मार्च उन्नीस सौ उनचास दिल्ली में हुआ, जिसमें देखा जाए तो के एस कुलकर्णी थे, भावेश चंद सान्याल थे, जयप्पा स्वामी थे। इसमें यामिनी रंजन राय का योगदान है, कंवल कृष्ण है, देवयानी कृष्ण है, रामकुमार वर्मा है, रामेश्वर ब्रूटा है, शंखो चौधरी, प्राणनाथ मागो हैं, सतीश गुजराल साहब हैं, अविनाश चंद्र हैं, कृष्णलाल हैं। आगे देखा जाए तो यहां पर विशंबर खन्ना, जगमोहन चोपड़ा, अनुपम सूद, दमयंती चावला आदि इसमें जो है महत्वपूर्ण जो है माने जाते हैं। आगे देखा जाए एक कला ग्रुप है, ग्रुप 1890। ग्रुप 1890 जिसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में हुआ। इसका नाम ग्रुप 1890 कैसे पड़ा? अर्थात इस कला संगठन का, इस कला संगठन का जो है संगठित करने का जो विचार किया गया, जिस मकान में किया गया, उसका, उस मकान का नंबर कितना था? 1890 था। इसीलिए जो है इसका नाम क्या पड़ा? ग्रुप 1890। इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में हुआ। यहां पर देखा जाए इसमें प्रमुख जो है कलाकार कौन है? जगदीश स्वामीनाथन हैं, गुलाम मोहम्मद शेख हैं, ज्योति भट्ट हैं, जे राम पटेल साहब हैं। आगे देखा जाए एरिक बोवन हैं, हिम्मत शाह साहब हैं, अंबादास गाडे हैं, राघव कनेरिया हैं, बालकृष्ण पटेल, राजेश मेहरा आदि माने जाते हैं। आगे देखा जाए तो चोल मंडलम, चोल मंडलम देखा जाए तो केसीएस केसी पन्निकर साहब जो है वह मद्रास कला विद्यालय के प्रधानाचार्य थे। कला की दृष्टि देखा जाए तो जो दक्षिण क्षेत्र है भी क्या है, चित्रकला की दृष्टि से वह थोड़ा सा कमजोर था। केसीएस पन्निकर साहब ने क्या किया, अपने जो है मित्रों, अपने छात्रों के साथ मिलकर जो है चेन्नई से 9 किलोमीटर दूर पर कलाकारों का एक गांव ही बसा दिया, जिसको हम चोल मंडल के नाम से जानते हैं, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में कहां पर, यह मद्रास में किया गया। आगे देखा जाए इससे संबंधित कलाकारों को अगर देखा जाए तो उसमें कौन-कौन से कलाकार आते हैं, उसमें जो है केसीएस पन्निकर साहब हैं, पीवी जानकीराम हैं, कन्हाई कुन्हीराम हैं, सनथ राजन हैं, अनीता जैकब हैं, पीटी रेड्डी हैं, रंगा स्वामी सारंगन हैं, केजी सुब्रमण्यम साहब हैं, ए रामचंद्र नायर, हरिदासन आदि जो है कलाकार जो है यहां से जो है दिखाई देते हैं।
चलिए उसके बाद देखा जाए तो राजस्थान क्षेत्र में भी कला से संबंधित अनेक ग्रुप बने, जिसमें जिसको हम तूलिका ग्रुप के नाम से जानते हैं। तूलिका ग्रुप की अगर स्थापना की बात होती है तो उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में जो है उदयपुर में हुआ, जिसमें प्रो वीवी जान है, परमानंद चोयल जिनको भैंसों का चितेरा कहा गया, मोनी सान्याल, गोवर्धन लाल जोशी आदि हैं। इसके अलावा हम टखमड़ ग्रुप देखते हैं, ग्रुप सात देखते हैं, ग्रुप आठ देखते हैं, ग्रुप नौ देखते हैं। ये सब बड़े छोटे छोटे बस एक दो लाइन के जो है क्या है, यह ग्रुप है। उसके बाद अननोन ग्रुप जिसकी स्थापना उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में होती है। चलिए इसके अलावा देखा जाए, इसके अलावा भी अनेक कलाकार हैं। इसके अलावा भी देखा जाए तो अनेक जो है कलाकार आपको मिलेंगे। मंजीत बाबा मिलेंगे, लक्ष्मण पै हैं, कृष्णा रेड्डी हैं, चिंतामणिकर हैं, भाऊ सामर्थ हैं, गोपाल मधुकर चतुर्वेदी हैं, बालकृष्ण पांडे, विकास भट्टाचार्य, विवान सुंदरम, संजय भट्टाचार्य, तमाम जो है कलाकार जो है आपको मिलेंगे, जो आपके लिए जो है क्या है, यह कलाकार जो है बहुत ही महत्वपूर्ण जो है माने जाते हैं, जिसमें देखा जाए जिसको हम समकालीन कलाकार के रूप में जानते हैं। इसके अलावा हम देखते हैं उत्तर प्रदेश में कार्य करने वाले कलाकार, यह आपके लिए महत्वपूर्ण है। यहां पर ध्यान दीजिएगा, उत्तर प्रदेश में कार्य करने वाले कलाकार ये एक दो होंगे, एक तो जो यूपी के निवासी होंगे या जो बाहर में, बाहर से आकर यूपी में कार्य किया, यूपी में कार्य किया। इसमें दो प्रकार के कलाकार होंगे, जैसे आपने देखा असित कुमार हल्दर साहब हैं, क्षितिनाथ मजुमदार हैं, विशेश्वर सेन हैं, ललित मोहन सेन हैं। यहां पर देखेंगे सुधीर रंजन खास्तगीर साहब हैं। आगे आप देखेंगे हरिहर लाल मेड़ हैं, डीपी धुलिया हैं, मदन लाल नागर हैं, प्रोफेसर जो है आपका प्रोफेसर रामचंद्र शुक्ल हैं, डॉक्टर जगदीश गुप्ता हैं, रणवीर सिंह बिष्ट हैं, नित्यानंद महापात्रा हैं, बद्रीनाथ आर्य हैं, डॉक्टर रामकुमार आदि यहां पर कलाकार, जगन्नाथ मुरलीधर अहिवासी, अवतार सिंह पवार, श्रीधर महापात्रा, चमन सिंह चमन आदि कलाकार हैं। इसके बाद देखा जाए तो कुछ जो है राजस्थान के कलाकार भी बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। राजस्थान के कलाकारों में देखा जाए तो रामगोपाल विजयवर्गीय हैं, भूर सिंह शेखावत हैं। उसके बाद देखते हैं जो है द्वारिका प्रसाद शर्मा हैं, सुरेश शर्मा हैं, मोहन शर्मा हैं। इसके अलावा रवि साखलकर हैं, देवकी नंदन शर्मा हैं, गोवर्धन लाल जोशी हैं, कृपाल सिंह शेखावत आज जो है माने जाते हैं। इसके बाद देखा जाए आपका कला का अर्थ क्या है।
कला का अर्थ क्या है, कला की परिभाषा से संबंधित क्वेश्चन पूछता है। यह पार्ट बहुत ही महत्वपूर्ण है। चित्रकला के छंग सडंग के बारे में चर्चा होगी, चित्रकला के तत्व के बारे में चर्चा होगी। यह पार्ट आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस पार्ट से देखा जाए तो यहां से जो है करीब 10 से लेकर 12 प्रश्न आपको यहां से पूछा जाएगा। उसके अलावा सौंदर्य शास्त्र तथा प्राचीन ग्रंथों में कला का वर्णन की बात होती है। इसके अलावा हम देखते हैं संयोजन का सिद्धांत हो गया, परिप्रेक्ष्य माध्यम तकनीक और ग्राफिक कला आदि के बारे में जो है आपको यहां पर पढ़ाया जाएगा। उसके अलावा भारत में कला शिक्षा के प्रमुख केंद्र, कला दीर्घाएं तथा कला संगठन तथा संग्रहालयों के बारे में जो है चर्चा होगी। देखा जाए तो जो अब तक आपको पार्ट बताया गया है, यह पार्ट जो है आपके टीजीटी के लिए है, टीजीटी और पीजीटी दोनों के लिए है। यहां पर इतने कलाकारों को पढ़ा दिया जाएगा, आसान तरीके से पढ़ा दिया जाएगा कि आपको सारी चीजें याद रहेंगी, निश्चित रूप से याद रहेंगी। विगत जो भी पेपर हुए हैं, जो भी बच्चे पढ़े हैं, अगर आप उनसे जो है जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, अगर आपकी कोई जान पहचान को तो आप उनसे पूछ सकते हैं। जो आपका विगत पेपर हुआ है, बहुत ही कम समयों में बच्चों को अच्छे ढंग से पढ़ाया गया और बहुत ही अच्छा रिजल्ट उन लोगों का आया। और आप लोगों के पास तो पर्याप्त समय है। आप लोग जो है वैकेंसी का इंतजार ना करिए कि बिल्कुल जो है डेट आ जाएगा तब हम पढ़ना चालू करेंगे, क्योंकि आप लोगों का जो कंपटीशन है वह उन लोगों से है जो विगत पेपर में जो है दो नंबर, चार नंबर, छह नंबर, आठ नंबर, दस नंबर से जो है छठे हैं। आपका कंपटीशन उनसे है, क्योंकि वह एक साल, दो साल, तीन साल वह पढ़ चुके हैं, बहुत सारी चीजें उनको याद है, बहुत सारी चीजों का उनको ज्ञान है, फिर भी वे कोचिंग कर रहे हैं। इसीलिए जो नए बच्चे हैं वह जो है वैकेंसी के डेट का इंतजार न करें, ठीक है। तो वे जो है लगातार जो है सक्रियता के साथ अब पढ़िए। अगर आपको नौकरी प्राप्त करना है तो सक्रियता बनाए रखिए, आप निष्क्रिय ना होइए। जब तक नौकरी न मिले तब तक आप जो है सक्रिय रहिए, कुछ न कुछ आप कार्य करते रहिए। आप जो है वैकेंसी को देखकर रुकिए न मत, ठहरिए मत, अभी वैकेंसी आएगी, कब आएगी, कब नहीं आएगी, क्योंकि आपका सिलेबस यह एक दो महीने का सिलेबस नहीं है। इसको आप अच्छे ढंग से पढ़ेंगे तो जो है इसमें छह से सात माह तक लग सकता है, ठीक है। अगर आप दो तीन घंटे डेली पढ़ेंगे तो छह से सात माह, आठ माह तक लग सकता है, नहीं वैकेंसी रहेगी। तो आप लोग जो है, जो बैठे हुए लोग हैं, जो अभी निष्क्रिय हैं, वे सक्रियता दिखाएं। आगे चलते हैं। यह पार्ट देखा जाए जो आपका पाश्चात्य कला का पार्ट है, यह देखा जाए तो यह पार्ट टीजीटी में नहीं है, लेकिन क्या है, पाश्चात्य कला अर्थात यूरोपी, यूरोपियों से भारत का क्या था, बहुत पुराना संबंध है, क्योंकि अंग्रेजों ने जो है हम पर जो है काफी दिन तक हम लोगों पर शासन किया है। अनेक जो है यूरोपीय कलाकार भारत आए, अनेक कलाकार जो है भारत गए। तो यहां पर देखा जाए तो यहां पर कलाकारों का जो है आदान प्रदान होता है, इसीलिए टीजीटी से संबंधित क्वेश्चन पूछा जाता है और पीजीटी में भी आप देखते हैं यूरोपीय कला से संबंधित आपको क्वेश्चन पूछा जाता है। यहां से एलटी के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आइए देखते हैं इसमें क्या-क्या आपके लिए महत्वपूर्ण है। देखिए, यूरोपीय प्रागैतिहासिक कला के प्रमुख केंद्र। देखिए, ये ऐसा नहीं है कि जो है भारत में ही प्रागैतिहासिक काल था, तो यहां पर प्रागैतिहासिक काल का मतलब मानव के प्रारंभिक अवस्था से है, जब मनुष्य को लिपि तथा लेखन का ज्ञान नहीं था। अर्थात प्रागैतिहासिक काल अर्थात जहां का, जहां से मानव का स्वरूप स्टार्ट होगा वहीं से प्रागैतिहासिक कला वहां पर होगा। यहां पर जो हमको प्रागैतिहासिक कला पढ़ना है वह यूरोप के संदर्भ में पढ़ना है। अगर यूरोपीय प्रागैतिहासिक चित्रकला के अगर प्रमुख केंद्रों की बात करते हैं, उसमें दो प्रमुख केंद्र हैं। उसमें एक कौन सा है, एक आपका उत्तरी स्पेन है और दूसरा कौन सा है, आपका दक्षिणी फ्रांस है। उत्तरी स्पेन में कौन कौन सा है आपका, अल्टामीरा गुफा है, कोगुल गुफा है, पिंडाल गुफा है। दक्षिणी फ्रांस में आपका लास्को है, नियाऊ है, फांटे द गाम गुफा है, त्रायफेयर्स है और ला कैम्ब्रेली गुफा जो है यहां पर पाया जाता है। चलिए आगे देखा जाए, उसके बाद मेसोपोटामिया की कला आप पढ़ेंगे, मिस्र की कला पढ़ेंगे, यूनान की कला आप पढ़ेंगे। इसके साथ जो है अर्थात प्राचीन कला के अलावा बाद अब हम चलेंगे किधर, आपका मध्ययुगीन कला। मध्ययुगीन कला की जो शुरुआत होगी वह उसमें हम जो है आरंभिक ईसाई कला के बारे में चर्चा करेंगे। बाइजेंटाइन कला क्या है, इसकी क्या विशेषताएं हैं, ठीक है, उनकी चर्चा होगी। रोमनस्क कला की चर्चा होगी और गोथिक कला के बारे में हम आपको बताएंगे। आगे देखा जाए, यहां पर देखिए उसके बाद है आपका पुनर्जागरण कला, पुनर्जागरण कालीन कला जिसका प्रारंभ जो है इटली से हुआ। इसमें देखा जाए तो इसके तीन चरण थे, proto Renaissance, early Renaissance, high Renaissance. इसमें बरोक तथा रोकोको कला पढ़ेंगे। इसमें नवशास्त्रीयतावाद क्या है, नवशास्त्रीयतावाद में जो है किस प्रकार के कलाकार थे, इसकी क्या विशेषता थी, इसके बारे में चर्चा होगी। आगे आप देखते हैं, यहां पर ध्यान दीजिएगा, स्वच्छंदतावाद है, रोमांसवादी जो है चित्रकला है। यहां पर जो है स्वच्छंदतावाद क्या है, यहां पर रोमांसवाद क्या है, उससे संबंधित आपका जो है यहां पर बातें करेंगे। उसके बाद प्रभाववाद, नव प्रभाववाद, उत्तर प्रभाववाद, तीनों में अंतर क्या है, तीनों में किस प्रकार की कलाओं का निर्माण हुआ, तीनों के जो है प्रभाववाद, नव प्रभाववाद, उत्तर प्रभाववाद के जो कलाकार हैं, कलाकारों द्वारा बनी गई जो कलाकृतियां हैं उनके बारे में चर्चा होगी। उसके बाद घनवाद है, घनवाद क्या है, घनवाद में किस प्रकार का चित्रण हुआ है, घनवाद के जो है कलाकार कौन-कौन से हैं, उन कलाकारों द्वारा बनाई गई कृतियां कहां-कहां पर हैं और उनके प्रदर्शनियां किसके साथ हुई हैं, भारत में किस कलाकार के साथ वहां पर प्रदर्शनी हुई है, इसके बारे में चर्चा होगी। इसके अलावा देखिए अभिव्यंजनावाद क्या है, अभिव्यंजनावाद क्या है। जब आप आधुनिक जो है, जब आप समकालीन कला पढ़ते हैं तो समकालीन कला में अनेक कलाकारों को, भारतीय कलाकारों को देखते हैं कि आज जो है जो भारतीय कलाकार हैं उन पर जो है यूरोपीय कला का, का प्रभाव है, वह अभिव्यंजनावाद का प्रभाव है, घनवाद का प्रभाव है, यथार्थवाद का प्रभाव है। तो आखिर घनवाद, अभिव्यंजनावाद और यथार्थवाद है क्या, इसकी चर्चा करेंगे और इनके चित्रकारों की चर्चा करेंगे और भारत में कौन-कौन से चित्रकार हैं जिस पर जो है इसका जो है प्रभाव दिखाई देता है। हम्म, चलिए इसके बाद आइए देखा जाए, यहां पर देखते हैं यथार्थवाद, अतियथार्थवाद, भविष्यवाद, जंगलवाद, दादावाद आदि हैं। यह आपका टीजीटी और पीजीटी दोनों का यह आपका सिलेबस है। इसके बाहर जो आपका सिलेबस है, जो आपका जो है उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड द्वारा जो आपको दिया जाता है, वो बहुत छोटा आपको सिलेबस लगता है। वह लगता है कि इसको हम एक दो जो है महीने में उसको हम कर लेंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। वह हमको दिखता उतना है, अप्रत्यक्ष रूप से उसका कई गुना उसमें है। अगर आपको पूरे चीजें पढ़ने हैं, सिलेबस आपको पढ़ना, उससे बाहर एक भी क्वेश्चन ना हो जाए तो यह सिलेबस आपके लिए पर्याप्त है। इस सिलेबस से बाहर आपका टीजीटी और पीजीटी में कोई भी क्वेश्चन आपको बाहर से नहीं आएगा। ठीक है, एक बार जितने भी मित्र हैं थोड़ा सा उनका जो है कमेंट्स देखते हैं। देखिए, हमने आपको बताया टीजीटी पीजीटी से संबंधित जितने भी विषय हैं, सारे विषय के जो है नए बैच स्टार्ट हो रहे हैं। सभी का जो है आज डेमो क्लास चल रहा है। सभी का जितने विषय हैं सभी विषयों के जो है डेमो क्लास चल रहे हैं। आप जो है वहां पर यूट्यूब पर जो है लाइव क्लास के माध्यम से जिनको जिस विषय की आवश्यकता है उनका डेमो क्लास देख सकते हैं। ठीक है, और आप जो पुराने आपके जान पहचान जो पुराने बच्चे उनसे संपर्क कर सकते हैं, पूछ सकते हैं कैसी क्लास चलती है। लेकिन निसंदेह हम आपको बताएं, जो भी क्लासें चलती हैं बहुत अच्छी क्लासें चलती हैं। जो भी विगत पेपर हुए हैं उसमें बहुत अच्छा रिजल्ट रहा।
देखिए जो भी आपकी क्लासें चलती हैं, ठीक है, आपको क्लास चलेगा, ठीक है, जो भी टॉपिक वाइज आपके खत्म होंगे, जो भी टॉपिक खत्म होगा उससे संबंधित क्वेश्चन कराया जाएगा आपको। इसके अलावा जो है यूट्यूब पर आपका प्रैक्टिस सेट चलता चलता है। इसके अलावा जब आपकी परीक्षा नजदीक आते हैं, जब कोई डेट क्लियर हो जाता है, तो तीन चार महीना, करीब तीन चार महीना लगभग देखा जाए तो करीब सौ दिन, लगभग सौ दिन लगातार आपका जो है तीस प्रश्न लगातार चलेंगे। करीब आपको दो से लेकर तीन हजार तक जो है प्रश्न आपको करवाया जाएगा। जो प्रश्न करवाए जाएंगे वह व्याख्या समेत होंगे, लगभग सारी चीजें आपको याद हो जाएंगी। वह प्रश्न ही आप पूरा अगर पढ़ लेंगे, अगर आप जो है यहां पर पूरा सिलेबस पढ़े हैं, उन प्रश्नों को पढ़ लेंगे तो निश्चित तौर पर देखा जाएगा तो आप अगर बाद में देखेंगे तो 125 प्रश्नों में 115, 16, 17 क्वेश्चन तक आप आराम से जो है कर लेंगे। देखिए अगर यहां पर जो है कला जो है, जो कला की टाइमिंग रहती है, क्योंकि सारे सब्जेक्टों के टाइम जो है अलग-अलग हैं, तो हमको जो है कला सब्जेक्ट की टाइमिंग के बारे में जानकारी है। इसकी जो टाइमिंग रहेगी अभी हम आपको जो है उसको पता चले। अभी लगातार दो तीन दिन आपकी जो है यह जो है यूट्यूब पर क्लासें चलेंगी DEMO CLASS के रूप में, तो आपको जो है लास्ट दिन जो है आपको जो है समय के बारे में आपको बता दिया जाएगा। देखिए TGT कला के लिए जो आपका जो है जो भारतीय कला है उसी को आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। यूरोपीय कला को थोड़ा सा आप लोगों को जब हम पढ़ाएंगे तो आपको बताएंगे कि यह पार्ट जो है TGT के लिए है, यह पार्ट जो है पीजीटी के लिए है, लेकिन वहां पर आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है। आज जो है आपका हमने जो है TGT और पीजीटी के सिलेबस को जो है हमने बहुत अच्छे ढंग से बताया और आपको जो है यह सिलेबस आपके लिए बिल्कुल पर्याप्त है। धन्यवाद।
जीना है तो हंस के जियो। प्यारे दोस्तों, chandra institute महंगा संस्थान है, लेकिन मुझे चंद्रा में ही पढ़ना क्यों? स्माइल। बिल्कुल दोस्त, आप स्माइल कर सकते हैं। फर्स्ट जून से जो आपको चाहिए था आ गया, बिल्कुल fresh new batch. First June UP triple S C PET, first June UPP, UPSI, SSC foundation का बैच है, C TET, UP TET, super TET, REET का बैच आपको मिल जाएगा। यूपी tgt pgt सभी विषय। First June RPSC senior teacher grade two, first June RPSC lecturer grade first, जिसका फॉर्म आप सभी फिलअप कर रहे हैं। प्यारे दोस्तों, आप सभी को first June GS, UPPCS, UGC first paper, UGC second paper सभी विषय और इंडिविजुअल बैचेस जिसमें history, geography, math, reasoning, English की क्लासेस आपको मिल जाएंगी।
फर्स्ट जून केबीएस और टी ट्रिपल एस बी के न्यू बैचेस, बिल्कुल फ्रेश बैचेस आपको मिल रहे हैं फर्स्ट जून से। प्रवेश प्रक्रिया आप देख लीजिए, डाउनलोड करेंगे Chandra institute Allahabad application, ID password आप स्वयं बनाएंगे, कैटेगरी में आप जाएंगे, कोर्सेज को चूज करेंगे और कोर्स अपना बाई कर लेंगे। प्यारे साथियों, ऑफर आपको मिल रहा है 16 से 22 मई तक 60% की भारी छूट है, याद रखिएगा, ये मिस नहीं करिएगा। 23 से 30 मई तक आपको मिलेगा 45% का डिस्काउंट। कुछ मोबाइल नंबर हम आपको दे दे रहे हैं आपकी हेल्प के लिए, आपकी मदद के लिए। Chandra Institute याद रखिए महंगा संस्थान है, लेकिन आप स्वयं जानते हैं जिस लेवल की टीचर, जिस लेवल की फैकल्टी, जिस लेवल की क्वालिटी Chandra Institute देता है वो कहीं और नहीं। सस्ता रोवे बार बार, महंगा रोवे एक बार, ये शब्द याद रखिएगा। Chandra Institute हर संभव कोशिश करता है कि हमारे भाई बहन हर हाल में सफल हों, सक्सेस हों। Thank you, thank you very much.